तो इस लेक्चर में हम देखेंगे Typecasting क्या होता है, टाइप Conversion क्या होता है, और इसके दो तरह से हो सकती है Typecasting. एक होती है हमारी इम्प्लिसिट और एक हमारी एक्सप्लिसिट होती है। दो तरह से हम Typecasting कर सकते हैं इधर। और उसके बाद हम देखेंगे debugging क्या होती है और टाइप्स ऑफ जो भी एरर्स होते हैं जो हमारे पास आते हैं, क्या क्या एरर आ सकते हैं, टाइप्स ऑफ एरर क्या हैं, ठीक है। तो ये सब कवर होगा। तो सबसे पहले हम Typecasting देखेंगे। तो Typecasting ये होता है कि जब हमें एक स्पेसिफाई करना होता है type on to a variable, एक पर्टिकुलर टाइप दे रखा है उस वेरिएबल का और हम उस पर टाइप हम अपना कास्ट करते हैं कि ये टाइप दूसरा होना चाहिए, तो इसको कास्टिंग कहते हैं। एंड इसमें हम जैसे कि बहुत सारे फंक्शन यूज कर सकते हैं, जैसे कि इंट हो गया, फ्लोट हो गया, पहले भी देखा था हमने। तो ये Typecasting हो जाता है। जैसे इंट, इंट क्या करेगा, उसको कन्वर्ट कर देगा इंटीजर नंबर, इंटीजर लिटरल से, फ्लोट से कर सकता है और स्ट्रिंग से कर सकता है। इसको देखते हैं कि वो स्ट्रिंग से कैसे इंटीजर में कन्वर्ट होगा, इंटीजर से कैसे इंटीजर, मतलब हमें इंटीजर नंबर आएगा आउटपुट में, लेकिन ये कन्वर्ट किस किस से कर सकते हैं, इंटीजर लिटरल से कर सकते हैं, फ्लोट से कर सकते हैं और स्ट्रिंग से कर सकते हैं। फ्लोट में क्या होगा, वो राउंड हो जाएगा to the previous whole number में, और इसमें स्ट्रिंग में हमें एक स्ट्रिंग देनी पड़ेगी और उसको वो इंटीजर बना देगा। फ्लोट क्या करेगा, वैसे ही फ्लोट क्या करता है कि उसको फ्लोट बना देता है। कंस्ट्रक्ट क्या होगा इसमें, आउटपुट क्या आएगा, फ्लोट आता है। और क्या क्या यूज कर सकते हैं कि इंटीजर यूज कर सकते हैं, फ्लोट लिटरल यूज कर सकते हैं और एक स्ट्रिंग लिटरल यूज कर सकते हैं। ये सब कर सकते हैं हम। स्ट्रिंग क्या करेगा, स्ट्रिंग एक ऐसा फंक्शन है जो कि एक स्ट्रिंग प्रोवाइड करेगा, इसका आउटपुट होगा स्ट्रिंग। और मतलब बहुत सारे डेटा टाइप हम यूज कर सकते हैं, जैसे कि स्ट्रिंग कर सकते हैं, इंटीजर कर सकते हैं और फ्लोट कर सकते हैं। तो काम क्या है इनका, इंट फ्लोट एस टी आर का टाइप कास्ट करना, और इनका आउटपुट क्या होगा, इसका इंटीजर आएगा, इसका फ्लोट आएगा और इसका स्ट्रिंग आएगा। इसका एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो जैसे मेरे पास ये एक इंटीजर है ए इक्वल टू फाइव, अगर मुझे इसका टाइप देखना है मैं टाइप करके ये देख सकता हूँ, तो ये इंट आ गया। अब मुझे इसको फ्लोट में करना है, तो मैं क्या करूँगा, इसको फ्लोट कर दूंगा और उसमें ए डाल दूंगा। तो ये क्या आ गया अब, अब ये आ गया एक फ्लोट, ये एक इंट था लेकिन अब ये आ गया एक फ्लोट। तो मैंने क्या किया, मैंने फ्लोट यूज किया और उसको टाइप कास्ट कर दिया उसको फ्लोट में, तो वो फ्लोट आ जाएगा, ठीक है। अब मेरे को अगर एस टी आर करना है, स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना है, तो मैं ही उसी को स्ट्रिंग कर दूंगा। तो अब ये स्ट्रिंग आ गया हमारे पास, इसके कोट्स आ गए, मतलब ये स्ट्रिंग है अब। तो ये एक टाइप कास्ट हो गया कि जैसे मैंने इंट था मेरे पास, मैंने उसको फ्लोट कर दिया, मैंने उसको स्ट्रिंग कर दिया। अब जैसे मेरे पास एक फ्लोट है यहाँ पे, B equal to seven point eight तो अगर मेरे को इसको टाइप कास्ट करना है बी में तो देखते हैं क्या आएगा। ये सेवन आ जाता है, जो भी नियरेस्ट इंटीजर होता है, और वो हमेशा छोटे पे जाता है, ऊपर पे नहीं जाता तो जो भी नियरेस्ट इंटीजर होता है उस पर चले आता है। यानी कि इंट का आउटपुट क्या आया, जो भी नियरेस्ट था, यानी कि सेवन आ गया। तो ऐसे डिफरेंट मतलब हम इस फ़ंक्शंस का यूज़ करके इनको टाइप कास्ट कर सकते हैं। इसके बाद दो तरह की हमारे पास Conversion आती है, एक तो आती है इम्प्लिसिट टाइप Conversion और एक आती है एक्सप्लिसिट। तो इम्प्लिसिट वो होती है जो इम्प्लिसिट मतलब Python जो होता है ना वो अपने आप कर देता है। In implicit Python automatically converts one data type to another data type, मतलब हमें करने की कोई जरूरत नहीं होती, Python अपने आप ही कर देता है। और ये कैसे करता है, अगर हमारे पास एक इंट है और एक फ्लोट है, और अगर हम उसका सम, सम वेरिएबल में अगर हम उसको क्या स्टोर कर रहे हैं, इनका सम कर रहे हैं, यानी कि एक इंटीजर को और एक फ्लोट को कर रहे हैं, यानी कि ये क्या हो रहा है, seven twenty one plus seven point two one हो रहा है। तो Python अपने आप क्या करता है, ताकि कुछ लॉस ना हो डेटा का, तो ये अपने आप ही इसको 728 पॉइंट करके उसको आंसर दे देगा, 728.21, ताकि कुछ भी डेटा का लॉस ना हो, तो Python अपने आप ही कर देता है। इसको देख लेते हैं एक बार। तो अगर मैं, जैसे मैं क्या कर रहा हूँ कि अब मैं 5.7 प्लस 12 कर रहा हूँ, तो हमें पता है कि ये अपने आप Python क्या कर देता है, इसको, इस पूरे के आउटपुट को ये एक फ्लोट में कर देता है, जबकि ये एक इंटीजर है हमारे पास, 12 एक इंटीजर है, लेकिन Python अपने आप क्या करता है, ताकि लॉस ना हो डेटा का, तो इसको ये फ्लोट में सेव करेगा इस नंबर को, तभी ये फ्लोट में आउटपुट आ रहा है, इसका 17 नहीं आया, 17.7 आया। तो ये एक इम्प्लिसिट टाइप Conversion है, क्योंकि Python इंटरप्रेटर खुद करता है अपने आप से। तो यही एग्जाम्पल है जो इसमें दे रखा है। पहले इन्होंने इंट किया, फिर फ्लोट किया, फिर उसका सम देखा, वो क्या आया, जैसे ऊपर देखा था फ्लोट आ गया, फिर उसका टाइप देख लिया तो वो फ्लोट आ जाएगा। तो Python क्या करता है, स्मॉलर डेटा टाइप को लार्ज डेटा टाइप में कर देता है, ताकि लॉस ऑफ डेटा ना हो, जैसे मैंने कि अभी बताया। इसके बाद आता है एक्सप्लिसिट टाइप Conversion. तो एक्सप्लिसिट टाइप Conversion में क्या करना होता है, हमें, हमें खुद यूज करने पड़ते हैं फंक्शन का, जैसे कि इंट हो गया, फ्लोट हो गया, एसटीआर हो गया, हमें इन फंक्शन का यूज करना पड़ता है और वो कन्वर्ट कर देता है। जैसे इंट अभी हमने देखा था इंटीजर में करेगा, फ्लोट फ्लोट में करेगा और स्ट्रिंग स्ट्रिंग में करेगा। तो एक्सप्लिसिटली हमें करना पड़ता है। इसका नाम तभी इंग्लिश लैंग्वेज की तरह एक्सप्लिसिट है, एक्सप्लिसिट मतलब हमें करना पड़ेगा। और इसको Typecasting भी कहते हैं, क्योंकि, क्योंकि यूजर कास्ट कर रहा है हमारा डेटा टाइप ऑब्जेक्ट पे। तो जैसे कि अभी हमने देखा था, इसका एग्जाम्पल हमने देखा ही था यहाँ पे, जैसे कि हमने यहाँ पे देखा था, हम इसका यूज कर रहे थे फ्लोट का, तो फ्लोट ए से क्या हो रहा था, उसको जो इंटीजर था ए इक्वल टू फाइव, फ्लोट क्या कर रहा था, उसको फ्लोट में कन्वर्ट कर रहा था। तो यही होगी एक्सप्लिसिट, जो हम खुद से कर रहे हैं, मतलब Python नहीं कर रहा, हमें करना पड़ रहा है खुद से। तो ये हो गया एक्सप्लिसिट Typecasting.
यही इसमें कर रखा है कि जैसे ये इंट है, ये एस टी आर है, फिर उसका टाइप देखा और फिर उसका मतलब एस टी आर का देखा बिफोर टाइप, फिर इंट यूज़ किया एस टी आर पे तो वो एक इंटीजर में कन्वर्ट हो जाएगा यहाँ पे। तो जैसे कि हमने देखा हमें करना पड़ता है इसमें फंक्शंस का यूज़। तो इसके बाद debugging देख लेते हैं। तो debugging, तो debugging क्या होता है, ये बग से आता है हमारे पास, बी यू जी बग, उसका उल्टा डीबग। तो debugging क्या होता है कि हमें जो भी एरर आता है हमारा प्रोग्राम में तो उसको लोकेट करना कि वो कहाँ एरर आ रहा है और क्या, किसकी वजह से वो एरर है, उसका कॉज क्या है, और फिर उसको सही भी करना, मतलब उस, देखना कि एरर कहाँ पे है, उसकी लोकेशन कहाँ है और क्या उसका कॉज हो सकता है, और फिर उसको जाके उस, उस लाइन ऑफ कोड में जाके उसको सही करना। तो एक सिंपल इंग्लिश में क्या होता है डिबग का मतलब टू रिमूव बग्स, मतलब बग्स जैसे कि एक वो होता है इंसेक्ट टाइप का एक वो होता है, तो उसको हमें हटाना अपने प्रोग्राम से, उसी को debugging कहते हैं। और एरर कॉजिंग, तो जो एरर आता है हमारे प्रोग्राम में जब हम रन करते हैं या फिर देखते हैं कि जैसे सिंटैक्स एरर आ रहा है, कभी कुछ आ रहा है, तो उसको एक प्रोग्राम बग कहते हैं। और debugging ये इन्वॉल्व्स कि हमें क्या करना है इसमें कि हमें देखना है कि वो कहाँ एरर है, किस लाइन ऑफ कोड में आया है, उस पर जाना है और उसको ठीक करना है। यही होता है debugging. तो ये पूरा प्रोसेस है जिसमें हमारा बग रिमूव होता है, जिसमें हम उस एरर को जाके उस लोकेशन में जाके उसको देखते हैं कि क्या एरर हो सकता है और फिर उसको सही करते हैं। इसके बाद Compile टाइम, मतलब इसमें बहुत सारे एरर्स होते हैं, टाइप्स होते हैं इसके कि क्या क्या टाइप्स हैं। एक पहला आता है Compile-time एरर्स। तो Compile-time एरर्स हमें पता है कि जब हम कंपाइल कर रहे होते हैं Compile-time के वक्त ये एरर्स आते हैं, और जब हम इसको कंपाइल करते हैं तो उसका सोर्स कोड चेक्ड होता है, और फिर अगर इसके वो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के रूल्स को फॉलो करता है अगर ये हमारा प्रोग्राम, तो वो ठीक रहता है, लेकिन अगर वो नहीं करेगा फॉलो तो उसमें एरर्स आएंगे। तो ये कंपाइल, जब हम कंपाइल कर रहे होते हैं प्रोग्राम को, तो तब जो एरर आते हैं उनको हम Compile-time एरर कहते हैं, जब हम प्रोग्राम को कंपाइल कर रहे होते हैं। उसके बाद इसके थ्री टाइप्स ऑफ एरर होते हैं Compile-time में। क्या क्या आते हैं इसमें कि एक आता है सिंटैक्स एरर। सिंटैक्स एरर में हमें पता है कि जब सिंटैक्स सही नहीं है, रूल्स के अकॉर्डिंग नहीं चल रहा हमारा प्रोग्राम, तो इसमें सिंटैक्स एरर आता है कि जब हम उस रूल्स जो भी डिफाइन कर रखे हैं Python वालों ने कि हाँ ये रूल्स हैं, अगर हम उसको फॉलो नहीं करेंगे तो सिंटैक्स एरर आएगा। तो इस एग्जाम्पल में ये दे रखा है कि जैसे ये दो एग्जाम्पल दे रखे हैं कि x लेस देन इसमें एक एरर आ रहा है और एक इसमें एरर आ रहा है। तो ये क्यों आ रहा है? क्योंकि इस वाले में इसलिए आ रहा है क्योंकि ये वाला जो साइन है लेस देन इक्वल टू, ये लेस देन और माइनस, ये एक इसमें मतलब असाइनमेंट होना चाहिए, लेकिन ये क्या हो रहा है कि ये वाला Python में है नहीं, कुछ भी ऐसा डेफिनेशन नहीं है कि आप ऐसे कर सकते हो, आप लेस देन इक्वल टू कर सकते हो, आप लेस देन इक्वल टू कर सकते हो, ग्रेटर देन कर सकते हो, वो सब कर सकते हो, लेकिन ये कुछ डिफाइंड नहीं है कि आप लेस देन और माइनस करो, ये कुछ है नहीं इसमें Python में। और फिर इस वाले में क्या कर रखा है, सेकंड वाले में इक्वल टू कर रखा है, यानी कि इफ ए इक्वल टू, मतलब इफ कंडीशन लगा रखी है और a equal to x minus y कर रखा है। तो असाइनमेंट हम अलग से कर सकते हैं, मतलब इफ के बिना कर सकते थे इसमें a equal to x minus y, लेकिन हमने क्या किया, इफ के अंदर लगा रखा है। अब हमें पता है कि इफ के अंदर क्या होना चाहिए, बूलियन आना चाहिए, इसका आउटपुट कुछ बूलियन निकल के आना चाहिए, लेकिन इसमें क्या आ रहा है, लेकिन इसमें क्या आ रहा है, इसमें एक असाइनमेंट हो रहा है इसके अंदर, इफ के अंदर, तो वो पॉसिबल नहीं है। आपको बूल देना है इसका आउटपुट, या ट्रू करो या फॉल्स करो। ये आप असाइनमेंट कर दोगे तो ये एक सिंटैक्स एरर आ जाएगा। ये ऐसा कोई डेफिनेशन है नहीं Python में कि आप असाइनमेंट कर सकते हो एक इफ के अंदर। इफ के अंदर आपको क्या करना पड़ेगा, एक बूल हमें देना पड़ेगा इसका, या ट्रू दो या फॉल्स दो, तभी आगे बढ़ेगी कहानी। आप ये असाइनमेंट नहीं कर सकते इफ के अंदर, तो ये सिंटैक्स एरर है हमारे पास। तो फिर इसका करेक्शन कर रखा है कि हम ये कर सकते हैं कि इसको असाइनमेंट लगा सकते हैं यहाँ पे x equal to y cross z, और यहाँ पे मैंने जैसे मैंने कहा था कि एक बुलियन कंडीशन आनी चाहिए, तो इक्वल टू की जगह इन्होंने क्या कर दिया, एक्स डबल इक्वल टू कर दिया। अब हमें पता है डबल इक्वल टू ट्रू या फॉल्स देता है, वो चेक करता है एल एच एस और आर एच एस को, अगर दोनों इक्वल होंगे तो ट्रू देगा वरना फॉल्स देगा। तो हमारे पास ये सॉल्व हो गया इन इन कंडीशन से। तो ये सब सिंटैक्स एरर हो गए हमारे। एक एग्जांपल देख लेते हैं कमांड प्रॉम्प्ट पे। जैसे मैं एक वेरिएबल जैसे मैं एक वेरिएबल डिफाइन कर रहा हूँ और मुझे पता है कि वेरिएबल डिफाइन करने के कुछ रूल्स होते हैं, लेकिन मैं कुछ उल्टा सीधा कर रहा हूँ, मैं ये कर रहा हूँ। तो ये तो Python क्या है, हमें पता है कि Python ये अलाउ नहीं करता कि एक यहाँ पे कुछ भी मतलब स्पेशल कैरेक्टर हम स्टार्ट कर सकें। हमें पता है Python क्या अलाउ करता है, हमें एक लेटर से स्टार्ट करना पड़ता है वेरिएबल का नाम, तो ये अलाउ करता है Python, ये नहीं करता। तो ये क्या हुआ, ये सिंटैक्स एरर आ गया कि मतलब ये सिंटैक्स सही नहीं है, इनवैलिड सिंटैक्स है, तभी इसने अलाउ नहीं किया, यहाँ पे एरर दे दी यहाँ पे। तो ये एग्जाम्पल हो गया सिंटैक्स एरर का। इसके बाद देखते हैं सिमेंटिक एरर क्या होता है। तो सिमेंटिक एरर इंग्लिश लैंग्वेज में भी देखोगे कि सिमेंटिक्स क्या होते हैं। तो सिमेंटिक एरर तब होता है जब स्टेटमेंट मीनिंगफुल नहीं होती। तो जैसे इंग्लिश लैंग्वेज में हम देखते हैं कि सीता प्लेज गिटार, ये ठीक लग रहा है हमें, सिंटैक्टिकली और सिमेंटिकली करेक्ट है, क्योंकि उसका मीनिंग सही है, मतलब मीनिंग सही जा रहा है इसमें इंग्लिश लैंग्वेज में, ठीक है। और ये स्टेटमेंट है गीता गिटार प्लेज सीता, तो ये सिंटैक्टिकली तो करेक्ट है, इसमें कोई वो नहीं है, मतलब कि इंग्लिश लैंग्वेज में ठीक है। लेकिन अगर इसका मीनिंग चेक करेंगे हम कि ये क्या हो रहा है, गिटार प्ले सीता, ये पॉसिबल कैसे है, गिटार कैसे सीता को प्ले कर सकता है, तो ये सिमेंटिकली इनकरेक्ट है, सिंटैक्टिकली करेक्ट है लेकिन सिमेंटिकली इसका मीनिंग नहीं बैठ रहा कुछ, गिटार कैसे सीता को प्ले कर सकता है, इसलिए यहाँ पे एरर आ रहा है।
तो इसमें प्रोग्रामिंग में कैसे सिमेंटिक उससे एरर आ सकता है ये देखते हैं। तो इसमें क्या कर रखा है, इसमें क्या रखा है x cross y equal to z. अब हमें पता है कि जो भी असाइनमेंट होती है वो ऐसे होती है, मतलब लेफ्ट से राइट होती है, z is equal to y cross x, ये हम कर सकते हैं। तो असाइनमेंट हमारी लेफ्ट से चलती है। इन्होंने क्या कर रखा है, यहाँ पे असाइन कर दिया एल एच एस में और यहाँ पे उसको आर एच एस में असाइन कर दिया उस z को। तो ये पॉसिबल नहीं है। हम हमेशा असाइनमेंट जब भी करते हैं वेरिएबल की तो वो लेफ्ट से शुरू करते हैं और राइट तक उसका ऑपरेशन करके उसको वैल्यू डाल देते हैं उसमें, लेकिन इसमें उल्टा कर रखा है। तो ये सिमेंटिक एरर आएगा इससे, क्योंकि हम ये फॉलो नहीं करते, हम हमेशा इस चीज़ को फॉलो करते हैं Python में, हम इसके उल्टे को फॉलो नहीं करते। एक बार देख लेते हैं कि प्रोग्राम को इसको चला के देखते हैं कि कमांड प्रॉम्प्ट में क्या आ रहा है इसमें। तो इसमें जैसे इन्होंने क्या किया, x क्रॉस वाई मान लो nine cross eight equal to A, तो ये पॉसिबल नहीं है। तो ये सिमेंटिक एरर होता है कि ये पॉसिबल नहीं है कि तुमने क्या किया, यहाँ पे इनका वैल्यू यहाँ पे स्पेसिफाई किया है कि ये मल्टीप्लाई कर रहे हैं हम नाइन इंटू एट और ए में डाल रहे हैं, तो ये पॉसिबल नहीं है। पॉसिबल क्या होता है इसमें कि हम यहाँ लेफ्ट से स्टार्ट करें और राइट तक उसकी वैल्यू असाइन कर दें, तो ये पॉसिबल है, ये करेक्ट है हमारी सिमेंटिक्स में कि हम एल एच एस से शुरू कर रहे हैं, उसको असाइन कर रहे हैं कुछ वैल्यू, तो वो उसको असाइन हो रही है, लेकिन उसका उल्टा यानी कि nine cross eight equal to A, ये पॉसिबल नहीं है क्योंकि ये उल्टा चल रहा है। ये मतलब Python ने डिफाइन नहीं कर रखा कि आप ऐसे कर सकते हो, तो ये नहीं कर सकते आप। आप मैथ्स में कर सकते हो ये चीज़, मतलब मैथ्स में पॉसिबल है कि आप एल एच एस लिखो आर एच एस लिखो, कोई दिक्कत नहीं आती मैथ्स में, लेकिन Python अलाउ नहीं करता। Python कहता है कि भाई नहीं कर सकते आप ऐसे, आपको यहाँ से ही स्टार्ट करना पड़ेगा तभी सही आएगा, उल्टा चलोगे तो सही नहीं आएगा इसमें। तो ये सिमेंटिक एरर आता है। इसके बाद इसके बाद आते हैं लॉजिकल एरर। तो लॉजिकल एरर पता है कि जैसे कि मैंने कुछ लॉजिक में कमी कर दी, मैंने कुछ भी, मतलब ये तुम्हारे लॉजिक पे होता है कि तुमने जैसे ग्रेड वाला प्रोग्राम देखा था कि मैंने एक बार ऐसा मेरे को, जैसे मैं जब प्रोग्राम कर रहा था तो मेरे पास भी एक एरर आया था कि जो मैंने मेरे लॉजिक की वजह से आया था कि मैंने कुछ ऐसे गलत लॉजिक लिख दिया था, तो उसको मुझे जा, उस, तो मेरे को जब वो दिखा कि एरर है तो मैंने उसको नोटिस किया कि हाँ यहाँ पे है कि वो एल्स में चला गया था, तो मैंने उसको देखा था और फिर उस लाइन पे गया था मैं और उस फिर उस लाइन पे जाके उसकी कंडीशन सही करी थी। तो ये टोटली यूजर के ऊपर है कि तुम कैसा कोड कर रहे हो उसके ऊपर है ये।
जैसा तुम कोड करोगे उसके हिसाब से एरर आएगा। तो तुम्हें देखना पड़ेगा कि, और तुम्हें पता नहीं लगेगा कि ये शो नहीं होगा कि कोई एरर आ रहा है। तुम देखोगे कि अच्छा ये तो आउटपुट गलत आ रहा है इसका, एक पर्टिकुलर यूज केस में उसका आउटपुट गलत आ रहा है, तो मैं जाके देखता हूँ कि ऐसा क्यों हुआ। फिर मैंने जैसे क्या किया था, मैंने प्रिंट करा दिया था हर इफ कंडीशन, हर इफ, इफ कंडीशन में। तो फिर मेरे को समझ आया कि हाँ, मैंने देखा कि ये यहाँ इसके अंदर जा रहा है, इसके इफ, इस इफ के अंदर आ रहा है, इसके इफ के अंदर जा रहा है कि नहीं। तो वो प्रिंट कराने से पता लग जाता है कि वो कहाँ कहाँ जा रहा है हमारा प्रोग्राम। तो उससे ये मतलब वो एक तरीका हो सकता है इसको ठीक करने का, लेकिन फिर भी हमें देखना पड़ता है प्रोग्राम में जाके, कोई भी टेस्ट केस जाके कि वो एरर कहाँ आ सकता है। तो ये जैसे कि मैंने कहा था कि कोई भी क्रैश नहीं होता है इसमें, लेकिन इनकरेक्ट रिजल्ट, जैसे कि हमने ग्रेड वाले प्रोग्राम में मेरा इनकरेक्ट रिजल्ट आया था, तो मतलब कि मिस्टेक होती है कि लॉजिक कुछ गलत है, तो मैं, मैंने देखा मेरा लॉजिक गलत है, मैंने उसको वहाँ जाके उसकी कंडीशन डाल दी और सही कर दिया। कोई एरर मैसेज नहीं आएगा, कुछ भी रन टाइम एरर कुछ भी नहीं आएगा, लेकिन हमें फिर भी उसको जाके ठीक करना पड़ेगा, हमारे कुछ लॉजिक में गलत है ये। फिर आता है रन टाइम एरर। तो रन टाइम एरर ये होता है कि कंपाइल के वक्त कोई एरर नहीं आता हमारे पास, जब भी हम इसको रन कर रहे होते हैं, जब भी प्रोग्राम रन करते हैं तब वो एरर आता है। मतलब कुछ भी, जैसे अभी हमने देखा था कि सिंटैक्स एरर आ रहा था, कुछ आ रहा था, कुछ भी ऐसा वो बताएगा नहीं, जब हम रन कर रहे होंगे उसको तब वो एरर आएगा। तो एग्जीक्यूशन मतलब कि जब हम रन कर रहे हैं, वो नाम से ही है उसका कि रन टाइम, रन करते वक्त जो एरर आता है, तो यहाँ पे लिखा है एग्जीक्यूशन ऑफ प्रोग्राम। तो ये भी बड़े हार्ड मतलब डिफिकल्ट होते हैं डिटेक्ट करने, और सम और मतलब कि कुछ ऐसे एरर आते हैं कि जिससे कि एग्जीक्यूशन ही वो हो जाता है, सम कि उससे एग्जीक्यूशन ऑफ प्रोग्राम बंद हो जाता है, और क्रैश या ये वाली स्टेट भी आ जाती है। इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं, एग्जाम्पल से ज़्यादा समझ आएगा। और इसमें लिखा है कि मतलब कि इनफाइनाइट लूप में चले जाता है और रॉन्ग वैल्यू, अब ये कैसे जाता है ये देखते हैं, इसके एग्जाम्पल से ही समझ आएगा कि क्या हो रहा है रन टाइम एरर में। तो इनफाइनाइट लूप में कैसे जा सकते हैं आप, वो देखते हैं। तो जैसे ये मेरा प्रोग्राम है, मैं क्या करता हूँ इसमें, मैं करता हूँ वाइल, वाइल लूप अभी पढ़ा नहीं होगा तुमने, तो मतलब शायद पढ़ा होगा स्कूल में, तो वो देख लेंगे आगे की, आगे की क्या होता है वाइल लूप, लेकिन अभी देख लेते हैं क्या है। तो मैंने क्या किया, वाइल लूप ऐसे मैं करता हूँ, वाइल लिखता हूँ और उसके आगे कंडीशन लिख देता हूँ, और अगर वो कंडीशन ट्रू होती है तो वो रन करता है उसको, वो रन करता है तब तक रन करेगा जब तक ये ट्रू आएगा यहाँ पे। तो अभी तो मैं वन दे रहा हूँ, मतलब ऑलवेज ट्रू। तो देखते हैं वो क्यों लूप में जा रहा है। अब मैं क्या करूँगा, मैं प्रिंट कर दूंगा हेलो।
तो ये क्या हुआ, इसमें ये हमें को पता नहीं लगा कि कुछ एरर है। तो वाइल वन का मतलब क्या है, वो हमेशा ट्रू है। अभी प्रोग्राम चले जा रहा है, ये आपका ब्लिंक थोड़ा बहुत हो रहा होगा यहाँ पे स्क्रीन, तो ये चले जा रहा है, कभी रुकेगा ही नहीं। तो ये कभी कभार क्रैश, ये इसका मतलब होता है क्रैश हो गया हमारा प्रोग्राम। जैसे कभी कभार गेम भी क्रैश हो जाती है, कुछ उसमें भी ऐसी कुछ होता है कि वाइल लूप या कुछ ऐसा फंस जाता है हमारा प्रोग्राम। ये देखो ये चल ही रहा है अभी। तो ये है कि तुम्हारा डेड एंड आ गया कि कुछ भी नहीं हो रहा है इसके आगे। तो ये कभी कभार तुम्हारा जब प्रोग्राम कर रहे होगे तब भी कभी कभार ऐसा आएगा कि प्रोग्राम में क्या होगा कि वो मतलब वो हमेशा ट्रू हो जाएगा, जिसकी वजह से वो हमेशा एग्जीक्यूट होता रहेगा। ये कभी कभार तुम जब प्रोग्राम लिखोगे तब ज़्यादा समझ आएगा। अभी तो एग्जाम्पल में देना होगा तो ऐसे दे देना कि वाइल वन, वाइल वन मतलब कि हमेशा ट्रू है, और क्या कर रहा है मैंने हमेशा ट्रू में प्रिंट करा दिया हेलो, तो अब वो प्रिंट करते जा रहा है, उसे कभी रुक ही नहीं रहा, वो डेड एंड में चला गया। इसको मुझे रोकने के लिए इसका एग्जीक्यूशन स्टॉप करना पड़ेगा, यहाँ पे मैं उसको बंद कर दूंगा, तब जाके वो बंद होगा, वरना ये देखो ये तब से वो प्रिंट ही कर रहा है। अगर मैं इसको स्क्रॉल भी करूँ यहाँ से तो वो डेड एंड पे आ गया था, वो उसको प्रिंट करे जा रहा था, उसका कोई एंड नहीं था। और ये क्रैश भी हो सकता है इससे, जैसे कि कई बार गेम क्रैश हो जाती है हमारी, तो वैसे ही कुछ वो जो प्रोग्रामर जिसने गेम लिखी है उसमें उसमें उसने ऐसी कोई कंडीशन दे दी होगी जिससे कि वो एक लूप में फंस जाता है और वो कभी बाहर नहीं आ पाता उस लूप से। तो एक बहुत हमने गेम से हम रिलेट कर सकते हैं कि जब हम गेम खेलते हैं तो ऐसा कभी एरर आ जाता है। और जैसे कि अभी मैंने देखा कि जब भी वाइल ट्रू है यानी कि ऑलवेज ट्रू में हमने एलो कर दिया तो वो वो बाहर नहीं निकल पाया उस लूप से और वो एग्जीक्यूट ही करता रहा उसे। तो इसमें देखते हैं कि जैसे अभी हमने देखा कि वाइल लूप एक नेवर एंडिंग कंडीशन में चले आता है, वो एग्जीक्यूट होता रहता है, तो उसको ठीक कैसे करें। तो यहाँ पे मैंने एक एग्जांपल लिया है वाइल लूप का। इसमें मैंने क्या किया है, इसमें मैंने क्या कर रहा हूँ, ए इक्वल टू जीरो किया मैंने यहाँ पे, फिर मैं क्या किया while a less than ten और प्रिंट ए। तो इसमें क्या हो रहा है ये समझ लेते हैं कि ए जीरो हुआ सबसे पहले और while a less than ten यानी कि ए क्या है इसमें जीरो है अभी, और फिर उसको प्रिंट ए। तो ये दिख रहा है हमें कि ये कभी ये भी नेवर एंडिंग में चले आएगा क्योंकि जीरो दस हमेशा जीरो से बड़ा होता है और फिर प्रिंट कर देगा। फिर ये फिर से चेक करेगा, फिर से ए ए की वैल्यू वही है जीरो है और दस हमेशा जीरो से बड़ा होता है, तो ये क्या करेगा फिर से उसको चेक करेगा, वो फिर से ट्रू हो जाएगा, फिर से वो प्रिंट कर देगा, फिर वो उसको फिर से जाएगा, फिर से चेक करेगा कंडीशन को ए को कि ए अभी भी क्या है, अभी भी जीरो है और दस जीरो से बड़ा है, फिर से उसको प्रिंट कर देगा। तो बार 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 चलता रहेगा ये। इसको देख लेते हैं एक बार एग्जीक्यूट करके क्या ये हो रहा है जो हम सोच रहे हैं। तो मैं क्या करूँगा, Python करूँगा, उसको रन करूँगा। तो ये देखो ये नेवर एंडिंग लूप में चला गया, जैसे कि अभी हमने समझाया था कि ए की वैल्यू तो जीरो है और दस हमेशा जीरो से बड़ा होगा, तो वो हमेशा ट्रू होती रहेगी और वो हमेशा प्रिंट होता रहेगा, वो चले आएगा और वो प्रिंट होता रहेगा। अब इसको ठीक कैसे करना है ये देखते हैं।
बाहर आ गए हम इस प्रोग्राम से। अब मेरे को इसको ठीक करना है। मैं क्या करूँगा कि भाई मैं चाहता हूँ कि ए की वैल्यू बढ़ाते हैं, चलो a equal to a plus one. तो इसमें क्या हो रहा है कि अब क्या होगा, जैसे पहले शुरू तो ये जीरो, ए की वैल्यू जीरो होगी, लेकिन अब बाद में क्या होगा, उसकी वैल्यू बढ़ा देंगे, जैसे ही वो जीरो प्रिंट होगा उसके बाद ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन आ जाएगी। अब वन आ जाएगी ए की वैल्यू, ए के अंदर वन स्टोर हो जाएगा। अब ये वन चेक करेगा, फिर वन दस से दस वन से बढ़ा है तो उसको प्रिंट कर देगा, फिर ए की वैल्यू बढ़ेगी। अब ए की वैल्यू क्या आ जाएगी, दो आ जाएगी, फिर दो को चेक करेगा, उसको प्रिंट करेगा, फिर ए की वैल्यू बढ़ेगी। ऐसे ही होता रहेगा, होता रहेगा, बढ़, बढ़ता रहेगा, प्रिंट होता रहेगा, बढ़ता रहेगा, प्रिंट होता रहेगा। थ्री आएगा, थ्री दस थ्री से बड़ा है तो वो भी प्रिंट होगा, फिर उसकी वैल्यू फिर से बढ़ जाएगी। अभी तब तक चलेगा जब तक इसकी वैल्यू ए की वैल्यू टेन ना आ जाए। जैसे ही एक यहाँ पे प्रिंट नौ होगा एंड में, जैसे ही एक ही यहाँ पे नौ हुआ प्रिंट, उसके बाद ए की वैल्यू में दस आ गया। अब हमें पता है यहाँ पे क्या कंडीशन आएगी, दस, और ये, ये वाला साइन लगा है दस, तो हमें पता है ये तो दोनों इक्वल है, तो ये कभी ये, ये टू नहीं होगा। तो ये कब तक चलेगा, यहाँ से जीरो से स्टार्ट होगा और जीरो होगा, फिर प्रिंट वन होगा, फिर टू होगा, नौ तक प्रिंट होगा। लेकिन जैसे ही ये दस हो जाएगा ये हो जाएगी फॉल्स और ये आ जाएगा इससे प्रोग्राम से बाहर। एक बार ये देख लेते हैं क्या ये वैसे हो रहा है जो हम सोच रहे हैं, तो देख लेते हैं एग्जीक्यूट करके क्या हमने रोक दिया उसका एग्जीक्यूशन। तो मैंने देखा कि अब ज़ीरो हुआ, फिर मैंने जैसे ही कहा था कि उसकी वैल्यू बढ़ेगी, उसको फिर से चेक करेगा, फिर वन प्रिंट हुआ, फिर टू हुआ, फिर ये हुआ, फाइव हुआ, सिक्स हुआ, ऐसे तब तक चलेगा तब तक नौ हुआ। फिर नौ के बाद वो जैसे ही उसका सम करके दस आ गया, फिर वो फिर से चेक करेगा, लेकिन दस ये वाला साइन दस होगा तो वो फॉल्स हो जाएगी कंडीशन, यानी कि वो इस लूप से बाहर आ जाएगा। अब वो देखेगा इसके बाद कुछ लिखा हुआ है, उसके बाद कुछ नहीं लिखा हमने, तो वो बाहर आ गया और वो नौ तक प्रिंट किया और फिर वो बाहर आ गया और फिर वो एग्जीक्यूशन ऑफ प्रोग्राम बंद हो जाएगा। तो ये मतलब ये देखना पड़ता है प्रोग्राम में जाके ही हम उसे कैसे सही कर सकते हैं। अलग अलग केस आते हैं तो वो उस प्रोग्राम के हिसाब से होगा जो वो प्रोग्राम है। ये एक छोटा सा केस था जिसमें हमने रोक दिया, वाइल लूप का एग्जीक्यूशन बंद करा दिया। तो जो भी हमारा एरर होगा वो जाके देखना पड़ेगा, हमें समझना पड़ेगा, थोड़ी नॉलेज हमें गेन करनी पड़ेगी, उसके बाद ही समझ आएगा कि कैसे हम उस प्रोग्राम को रोके। जैसे ये एग्जाम्पल ले लिया छोटा से, लेकिन जब तुम प्रोग्राम लिख रहे होगे तो तब तुम्हें खुद देखना पड़ेगा कि हाँ दिमाग लगाना पड़ेगा क्यों वो नेवर एंडिंग लूप में चला गया। और ज़्यादातर वो लूप के केसेस में होता है, तो ये थोड़ा आइडिया लग जाता है कि ये लूप आ रहा है, वाइल लूप आ रहा है, फॉर लूप आ रहा है, उस केसेस में होता है ज़्यादातर। जब तक आप लूप नहीं लिखोगे तब तक वो नेवर एंडिंग कंडीशन में नहीं जा सकता, क्योंकि वो बार बार एग्जीक्यूट होने के लिए एक लूप चाहिए हमें। तो ये देखने के लिए ये है कि एक लूप होना चाहिए, और बाकी हम कैसे सही कर सकते हैं वो तो प्रोग्राम के हिसाब से ही होगा। जैसे कि मैंने इसमें देखा ये भी प्रोग्राम के हिसाब से ही था, तो वो प्रोग्राम के हिसाब से ही होगा जो भी हमें सही करना होगा इसमें। तो ये दोनों चीज़ें तो कवर हो गई है, syntax error, semantic error, logical error. यहाँ पे Exception दे रखा है और Exception का एक्सप्लेनेशन कहीं भी नहीं दे रखा है इस पीडीएफ में। तो एक इसको रेफर करते हैं इस आर्टिकल को डब्ल्यू थ्री स्कूल्स में। तो इसमें क्या होता है, Exception में होता क्या है कि ट्राई और एक्सेप्ट होता है Python में। तो होता क्या है कि इसमें ट्राई, यहाँ पे ट्राई ब्लॉक लिखते हैं हम सबसे पहले कि ट्राई करो, वो प्रिंट करने की कोशिश करो। मतलब इसमें क्या होता है कि ये ट्राई को एग्जीक्यूट करता है तब तक जब तक कुछ भी Exception नहीं आता है इसमें। जैसे ही Exception आएगा वो इस ब्लॉक में चले आता है एक्सेप्ट में, और वो इसको एग्जीक्यूट करता है। मतलब इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पे हम अपना प्रोग्राम लिखते हैं सारा, जो भी हमें प्रोग्राम एग्जीक्यूट करना है सारा हम चीज़ें करेंगे, जो भी हमें करना है वो हम ट्राई में लिखते हैं। और फिर अगर इसमें कुछ भी एरर आता है तो ये एक्सेप्ट डिटेक्ट कर लेता है कि हाँ वहाँ पे एरर है, और फिर वो इस इस वाले प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करता है। यानी कि इसके अंदर हमने क्या लिखा है कि एन Exception ऑकर्ड। तो इसके अंदर वो देखता है कि इसके अंदर हम पूरा प्रोग्राम, ये गुड प्रैक्टिस होती है प्रोग्रामिंग की कि हम ट्राई और एक्सेप्ट लिख रहे हैं, ठीक है। तो ट्राई में यही है कि हम अपना पूरा प्रोग्राम लिखेंगे और उसको डिटेक्ट, अगर कुछ भी एरर आया तो वो एक्सेप्ट में चले आता है, मतलब वो खुद प्रोग्राम जो है Python वो डिटेक्ट कर लेता है कि वो एरर आया उसमें ट्राई में, और वो इसके अंदर चले आता है और हमें प्रिंट करके बता देता है कि हाँ एक Exception आया। तो ये एक छोटा सा वो है, एक, मतलब बुक इसमें दे नहीं रखा, तो इसको देख सकते हैं इसको करके भी। तो इसमें एरर क्या आया ये देखते हैं, Exception आया क्यों इसमें। तो इसमें इसलिए आया क्योंकि हम प्रिंट करा रहे हैं एक्स को, और एक्स को तो डिफाइन ही नहीं किया तुमने, तो तुम उसको प्रिंट कैसे करा सकते हो। तो वही बात हुई कि अगर मैं यहाँ पे एक्स इक्वल टू टेन कर देता तो शायद तो शायद प्रिंट हो जाता, तो शायद एक्सेप्ट में नहीं आता। एक बार वो भी करके देख लेते हैं। अभी तो एरर इसलिए आ रहा है क्योंकि हम तुमने डिफाइन ही नहीं किया और तुम सीधा उसको प्रिंट करा रहे हो, तो ये पॉसिबल कैसे है। तो तुम्हें डिफाइन करना पड़ेगा सबसे पहले। यहाँ पे मैंने डिफाइन कर दिया, तो अब अब देखा कि अब अब ये वाला कोड नहीं चला। क्यों नहीं चला? क्योंकि अब मैंने डिफाइन कर दिया, अब वो ट्राई में जा रहा है, वो प्रिंट कर रहा है, आराम से उसका प्रिंट हो गया दस, तो अब वो एक्सेप्ट में जाएगा ही नहीं। तो जब भी एरर आएगा, यानी कि जब तक कुछ भी ऐसा इसमें कुछ भी एरर आएगा तो इंटरप्रेटर ढूंढ लेगा उस एरर को कि हाँ भाई एरर आया है, और वो उसको एक्सेप्ट वाले ब्लॉक को रन कर देगा। इंस्टेड ऑफ शोइंग जो भी इंटरप्रेटर का एरर है उसमें हम अपने अपने मतलब कि एरर बता सकते हैं कि नॉर्मल यूजर को दिखा सकते हैं कि एक Exception आया। Instead of going the interpreter वाला एरर, यहाँ पे हमने एक्सेप्ट लगा दिया कि भाई जब भी एरर आए तुम एरर मत दिखाओ यूजर को, तुम क्या करो उसको प्रिंट ये दिखा दो यहाँ पे कि एक Exception आया यहाँ पे, जैसे कि यहाँ पे हो रहा है। हमने बता दिया कि भाई जैसे ही एरर आए तुम क्या करो इस वाले लूप को एग्जीक्यूट करो, इसमें क्या है एक Exception ऑकर्ड लिखा आ जाएगा उसको यूजर को, एक ये वाला मैसेज आ जाएगा। अब ये तब है कि जब मतलब दूसरा बंदा प्रोग्रामर नहीं है कि उसको नहीं पता कि अब हम दूसरा बंदा, हमें तो पता है कि क्या एरर है, हम जब भी एरर देखते हैं तो हम ऐसे देखते हैं ये आ रहा है अजीब सा आ रहा है। अब वो दूसरा बंदा प्रोग्रामर नहीं है, उसको क्या पता भाई ये क्या है, वाइल डॉट पी वाई क्या हो रहा है। तो हम इसलिए एक्सेप्ट का यूज करते हैं कि भाई जब भी एरर आए तुम उसको नॉर्मल सा मैसेज दिखा दो कि भाई एक एरर आया है, तुम ज़्यादा डिटेल में मत जाओ, ज़्यादा डेप्थ में मत जाओ, तो उसको बता दो कि एक एरर आया है। तो ये तब यूजफुल है जब कोई प्रोग्रामर नहीं देख रहा हो, कोई नॉर्मल सा यूजर इसको देख रहा हो प्रोग्राम को, तब ये यूजफुल है।
ये लिंक मैं डाल दूंगा मैं ये डिस्क्रिप्शन में, तुम ट्राई करके देख सकते हो सारा, तो उससे ज़्यादा समझ आता है जब तुम ट्राई करते हो खुद से, तब ज़्यादा समझ आएगा। डब्ल्यू थ्री स्कूल्स है, काफ़ी अच्छा है ये, ठीक है। और इसमें सारे ट्यूटोरियल, इसमें सारी वीडियोस है, अगर पुरानी देखनी हो, यहाँ पे इसका भी लिंक डाल दूंगा मैं इस प्लेलिस्ट का, जिसमें सारे हैं शुरू से, तो ये भी देख सकते हो तुम सारा, ठीक है।